क्या बात है? I love you यार, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ प्यार? किस रिस्ते से? ना आप मेरे भाई हो, ना चाचा हो, ना मामा हो, आखिर आप किस रिस्ते से प्यार करते हो? अपना आशिक ही समझ लो आशिक? पर हम तो यहां पढ़ने आये हैं इससे क्या फर्क पढ़ता है? पढ़ाई के समय पढ़ाई और बाकी के समय प्यार? क्या हमारा समाज इसकी इजाज़त देगा? क्या मेरे माबाप को जब इस प्यार का पता चलेगा, तो उन्हें दुख नहीं होगा? कहीं हमारा समाज साधी से पहले किया गया प्यार को पाप तो नहीं कहेगा समाज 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 तुम्हारे घर को खाना देता है क्या नहीं ना तो फिर समाज से क्या लेना देना आपकी कोई बेहन है हाँ है दोनों कोलिज में पड़ती है कल दोनों को बोलना कि अपना अपना आशिक धूंडे और खूब प्यार करें तेरी ये मजाल तु मेरे बहनों के बारे में क्यूं फट गया प्यार का नसा क्या मैं किसी की बहन नहीं हूं क्या तेरी बहन आस्मान से उत्री है नहीं वो भी मेरे जैसे किसी मा की गर्व से जन ल करकी यही दोगली सोच मनुस्य जैसे ग्यानी प्रानी को हैवान बना देती है उसे बलतकारी और दुसकर्मी बना देती है कर्म करो भाईया माबापने पढ़ने भेजा है पढ़ो यही कर्म है माबाप के सपनों को साकार करो इससे बढ़कर कोई प्यार नहीं है एक माबाप अपने बाल बच्चों के पालन पोसन में ही अपने सारी जिंदगी बिता देते हैं तो क्या जवान होकर हम उनको बेज़ट करें, जिसने अपना खुण पिलाकर पाला, क्या उनकी भावनाओं का खुण करतें जिस भाई ने जिन हाथों से गोद में खिलाया क्या उन हाथों को काड़ते? क्या यही प्यार है? अगर यह प्यार है तो पाप क्या है? क्या माबापका हमारे जीवन पर कोई अधिकार ने? साधी से पहले प्यार जिसने भी किया उसे दो रास्ते मिलेंगे पहला प्यार और पढ़ाई एक साथ हो नहीं सकता कॉलिज में आपका कर्म है पढ़ना प्यार पढ़ने में मन लगने नहीं देगा यहां आप अपने कर्म से भटक जाएंगे अगर आप प्रेमी से मिलने में घर देर से पहुची माबापने पूछा तो आप जूर बोलोगी और जूर बोलना पाप है तो फिर यह सोचो कि आप प्यार कर रही हो या पाप तीसरा, अगर माबाप का आपका प्रेमी पसंद नहीं है तो प्रेमी को छोड़ोगी नहीं और माबाप को छोड़ना आसान नहीं है अगर माबाप को छोड़ती हो तो पहले सोचो अगर आपके प्रेमी का साल दो साल का प्यार प्यार है तो आपके माबाप ने जो आपके लिए 18-19 साल तक किया क्या वो पाप था? आपने जिस गर्व से जन लिया उस गर्व के अगर आप इज्जत नहीं कर सकती तो उससे बदनाम करने कभी आपको कोई हग नहीं है चौथा अगर आपने प्यार में थोरी भी नादानी की और गर्व धारन कर लिया तो जिन्दगी नर्ग से भी बत्तर हो जाएगी आप उस बच्चे को जन दे नहीं सकती और गर्व को नस्ट करना पाप से भी बगर इसलिए हे दीदी हे बहन इस जिन्दगी में कुछ नहीं है कर्म प्रधान है कर्म ही पूज़ा है बस कर्म कीजिए ये तन नस्वार है एक दिन नस्ट हो जाएगा दो पल के सारी रिक सुख के लिए अपनों को मत द्यागिये अगर कन्यादान करने के लिए भगवान ने माबाप को बनाया है तो कोट में जाकर जज यावकिल से कन्यादान क्यू करा है मैंने इस दाने में लर्की जाती पर जोर दिया है क्योंकि मैं एक लर्की हूँ और जानती हूँ कि एक लर्की का मन अगर पवित्र है तो कोई माई का लाल उसे छुना तो दूर नजर उठा कर देखेगा